हेलो हाय नमस्कार, मैं आपका सूरज सर स्वागत करता हूं आज के सेशन में ज्योग्राफी की दमदार भूगोल का हम दूसरे अध्याय पर हैं, चैप्टर थ्री है हमारा, और इसमें हम पढ़ने वाले हैं धरती के आकृतियों, भू आकृतियों के बारे में पढ़ने वाले हैं। मीडियम वाले बिल्कुल देखेंगे चीज़ों को और समझ कर जब आपका बुक आ जाएगा वहाँ पर जो आप अपने पढ़ सकते हैं। अदरवाइज जब तक बुक अगर नहीं आती है तो आप इसको समझिए, it will very helpful for you और यहाँ से आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं। वैसे भी भारत में हिंदी मीडियम वाले इंग्लिश तो पूरी तरह से लीगल है और अलाउ है। मेरा रजिस्ट्रेशन ट्वेल्थ में हिंदी मीडियम में हुआ था, बट पूरा पेपर मैं आपको पूरा पेपर इंग्लिश में देने के लिए नहीं कर रहा, बट अगर आपके माइंड में, आपकी हैबिट में इंग्लिश के वर्ड आते हैं तो भी मत घबरा। देखो यहाँ पे लिखा यहाँ पर exogenic forces and their resultant landform. देखिए ऐसे कौन-कौन से फोर्स यानी बल लगते हैं जिसकी वजह से धरती पर अलग-अलग तरह की आकृतियां देखने को मिलती है। जैसे देखिए कई जगह हम देखते हैं कि बहुत ही ऊंची जमीन होती है, जैसे पहाड़ बन जाता है। कई जगह हम देखते हैं कि बिल्कुल समतल होता है और कई जगह देखते हैं कि बिल्कुल ढलान होता है। तो ये क्या रीजन होता है, ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करता है, वो सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे यहाँ पे। तो इसमें अगर हम इसको थोड़ा बड़ा करें तो साफ साफ देखिए, मेन आपको मेन मेन लाइन आपको यहाँ पर पढ़ के बताता हूँ जो यहाँ पर मेंशन, हर एक एक लाइन को तो खैर क्लियर करना मुश्किल हो जाएगा, बट मेन मेन कर सकते हैं। जैसे आपने पहले ही पढ़ा प्रीवियस लेसन चैप्टर टू, तो खैर तो उसमें आपने देखा था कैसे जो है धरती का जो अर्थ का सरफेस होता है उसमें क्या इरेगुलरिटीज है, मतलब कभी भी आप देखेंगे धरती हमेशा प्लेन नहीं है हर जगह पे, इरेगुलरिटीज है, कहीं ना कहीं चीजें हैं, और जिसकी वजह से यहाँ पर जो है एक इंटरनल फोर्स लगता है और एक एक्सटर्नल फोर्स, दो तरह के फोर्सेस यहाँ पर जिक्र किया गया। फोर्स जिक्र किया गया दो तरह के, एक अंतः और एक बाह्य। इसको बोलते हैं एंडोजेनिक है ना, अंतः है ना, और ये एक्सोजेनिक बाहिरजात फोर्स बोलते हैं। अब इसका जो सिग्निफिकेंस हम पूरा डिटेल जानेंगे यहाँ पे कि इसकी वजह से कहीं ना कहीं यहाँ पर कि डायस्ट्रोफिक यानी स्लो स्लो, अचानक तो नहीं होगा। एक तो यहाँ पर होता है कि भैया डायस्ट्रोफिक हो रहा है लेकिन स्लो है, दूसरा होता है कैटेस्ट्रोफिक होता है ना, अचानक होता है। दो तरह के प्रोसेस की बात करेंगे। जो चेंजेज होते हैं वो अचानक से नहीं होता, वो धीरे धीरे चेंज हो रहा होता है। अगर हम बात करेंगे एंडोजेनिक प्रोसेस यानी कि अंतः वाला बात करेंगे ना, अंतः प्रोसेस की, तो ये कंसीडर करता है constructional process as the produce surface irregularities in the form of mountain. जो आप पहाड़ देखते हैं, जो आप जो भी देखते हैं, डिप्रेशंस देखते हैं, फॉल्ट देखते हैं, फॉल्ट देखते हैं, ये सारी चीजें देखने की जो मिलती है ये अंतः वाले फोर्सेस से देखने को मिलता है, एंडोजेनिक प्रोसेस से देखने को मिलता है। कैसे देखने को मिलता है? एंडोजेनिक से देखने को मिलता है। समझिए इस बात को ध्यान से।
ठीक है, चलिए अच्छी बात है। इसके अलावा जो है अगर हम बा-, नेक्स्ट बात करें कि, अ, इट कॉन्ट्रास्ट दिस एक्सोजेनिक प्रोसेस, जिसमें ग्रेडेशन है ना या प्लांटेशन प्रोसेस की बात करते हैं यहाँ पे, because these are continuously engage in wearing down vertical irregularities created. अभी आपको चीज़ें थोड़ी सी क्लियर नहीं हो पा रही होगी कि जब हम चैप्टर में आएंगे तो वहाँ पर हमें पता चलेगा कि धरती जब मूव करती है तो वहाँ पर कई तरह के फैक्टर्स होते हैं जो इसको अफेक्ट करता है, ठीक है। वो सारी चीज़ें हम जानेंगे यहाँ पे, बट अभी क्या इंट्रोडक्शन पार्ट है यहाँ पर एक्सोजेनिक एंडोजेनिक का। देखिए यहाँ पर हम पढ़ने वाले आउटकम क्या पढ़ने वाले हैं आफ्टर स्टडिंग दिस, क्या क्या चीज़ें सीख जाएंगे। सबसे पहले सीखेंगे, क्लासीफाई करेंगे एक्सोजेनिक फोर्सेस को, शेपिंग द अर्थ सरफेस। दूसरा डिस्क्राइब करेंगे हम लोग weathering and gradation and their effect on landforms, ठीक है ना। इसके अलावा जो है हम लोग डिफरेंट डिफ्रेंशिएट करना सीख जाएंगे कि एग्रेडेशन एंड डिग्रेडेशन प्रोसेस कौन कौन से एजेंट आते हैं। क्लासीफाई करेंगे पहाड़ों के बारे में, पर्वतों के बारे में, समतल के बारे में, और यहाँ इलोबरेट करेंगे हम लोग socio economic significance of major landforms. अलग अलग जगह के जो लैंड फॉर्म है वहाँ पर जो आपका देखने को मिलता है सोशियो इकोनॉमिक्स कैसे, तो हर जगह का अपना एक यूज होता है। जैसे ढलान है तो कहीं चाय का फसल हो रहा है, कहीं समतल है तो वहाँ गेहूँ धान अच्छा फसल होगा, तो इस पर भी हमें देखना पड़ेगा फिर। तो जैसे सबसे पहले हम लेके आपको आते हैं एक्सोजेनिक फोर्स, को हम बोलते हैं डेफ, इस लिखा है ना डेफिनेशन एंड टाइप्स, हम सबसे पहले बात करें। देखिए ध्यान से, अगर आप बात करते हैं एक्सोजेनिक फोर्सेस के बारे में तो ये कौन से फोर्सेस हैं इसको जरा हम देख लेते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि ये कौन सा फोर्सेस है जो एक्सोजेनिक में आता है। तो इसमें साफ साफ लिखा है the force which derive their energy from the earth exterior या originate within the earth atmosphere are called ex। देखिए इसको मैं एक लाइन क्लियर करूंगा, एक्सटर्नल फोर्स से कहता है वो सारे बल यानी फोर्स तो कहाँ से डेराइव होते हैं, तो डेराइव देयर एनर्जी कहाँ से करेंगे, अर्थ का एक्सटीरियर। अब अर्थ का एक्सटीरियर मतलब बाहर से जो आपको दिखता है, बाहर क्या दिखता है यहाँ पर, तो ओरिजिनेट होता है अर्थ के एटमॉस्फेयर। अर्थ का एटमॉस्फेयर अर्थ के बाहर से होगा, अर्थ के बाहर को हमें समझना पड़ेगा। जब आप अर्थ की बात करते हैं तो हम अर्थ के अंदर नहीं जाना है, हेलो अंदर नहीं जाना है। जैसे मान के लिए वायुमंडल है तो वायुमंडल एटमॉस्फेयर है तो उसको कंसिडर कैसे करेंगे, तो जैसे जी ये बीच में सन है, सन के इर्द गिर्द में ऐसे करके अर्थ मूव कर रहा है ना, ऐसे करके मूव कर रहा है, ठीक है जी। तो ऐसे करके मूव कर रहा है तो भैया इस सन और इस अर्थ के बीच में फोर्स लग रहा है तब तो मूव कर रहा है, ठीक। एक तो ये फैक्टर हो गया। दूसरा जो अर्थ होता है ना वो अपने अपने मतलब एक्सिस पे ही मूव कर रहा होता है, तभी तो दिन और रात होता है, चौबीस घंटे का समय होता है, बारह बारह घंटे का, ऐसे ऐसे मूव करते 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 ऐसे मूव हो रहा होता है, ऐसे ऐसे।
तो देखिए अपने वाले पर भी चल रहा है। तीसरी बात, ये जो अर्थ है, अर्थ के पास एक मून है, तो मून और इसके बीच में भी है, तो ये सारे बाहर बाहर के जितने फोर्सेस लगेंगे या जो एटमॉस्फेयर होगा उन सारे फोर्सेस को रखेंगे यहाँ पर। कौन सा फोर्स बोलेंगे तो बाहर का बोलेंगे, बाहर बहिर्जात फोर्स के नाम से जाने। The action of exogenic forces results in bearing down, है ना, results in bearing down, hence they are considered as land bearing force. तो इनको हम बोलते हैं लैंड बियरिंग फोर्सेस भी कहते हैं। The processes which occur on the surface of the earth in the influence of exogenic forces, कह रहा है कि वो सारे प्रोसेस जो कि अर्थ के सरफेस पे देखने को मिलता है, किस फोर्स की वजह से, तो एक्सोजेनिक फोर्सेस की वजह से, टर्म्ड एज एक्सोजेनिक प्रोसेस। वो सारी प्रक्रियाएँ, वो सारे प्रक्रियाएँ जो इस फोर्स की वजह से जो भी घटनाएँ घटती है उसको बोलते हैं एक्सोजेनिक प्रोसेस या एक्सोजेनिक जियोमॉर्फिक प्रोसेस करते हैं। जियोमॉर्फिक, मॉर्फिक का मतलब होता है चेंज, है ना, जियो का मतलब धरती हो गई, तो जो चेंज मिलता है उसको जियोमॉर्फिक कहते हैं। तो the energy and material of exogenous processes are held as pools of detention and retention storage at near the surface of earth. सारी एनर्जी कहाँ रहेगी? सरफेस, अर्थ के सतह के इर्द गिर्द में सारी एनर्जी रहेगी। ये हमारा अर्थ है, है ना, अंदर जाना नहीं है, बाहर ही बाहर फोर्स लगना है, तो सारा एनर्जी कहाँ होगा? अर्थ के सरफेस के नजदीक ही तो होगा वहां पे। The two sources of energy which power the various exogenous process are the, एक तो सोलर रेडिएशन है जो सूर्य का मैंने आपको बताया, एक तो सोलर रेडिएशन है और दूसरा है potential energy arising from the gravitational attraction of earth. Solar का तो है ही यही है, दूसरा हमें यह भी देखना पड़ेगा कि अर्थ भी तो चीजों को अंदर की ओर खींचती है, है ना, और अर्थ को बाहर वाला भी खींचता है। ग्रेविटेशन तो है सन का अर्थ के साथ, बताइए गुरुत्वाकर्षण बल है कि नहीं? बिना गुरुत्वाकर्षण बल के ही वो घूम रहा है सन के चारों ओर, या मून का अर्थ के साथ भी तो है ना गुरुत्वाकर्षण, दोनों जगह देखने को मिलता है। तो यहाँ लिखा है in the absence of sufficient resisting forces gravitational attraction of the earth causes the down slope movement of water, ice and particles of rock and soil. देखिए जब ज्यादा, देखिए कोई रोक, कोई रोकने वाला नहीं है और धरती खींच रही है उसको अंदर की ओर, क्या होगा? मिट्टी खिसक जाएगा, पानी नीचे गिर जाएगा, यही सब तो होगा वहां पे गुरुत्वाकर्षण का। Solar radiation act in a different way, जैसे प्रोवाइड करता है एनर्जी, कैसे एनर्जी? जैसे इवोपरेशन के रूप में, जो बाष्पोत्सर्जन होता है, समुद्र, समुद्र का पानी क्या वो भाप बन के ऊपर चला गया, बाष्पोत्सर्जन वहां पे, राइट। तो हो गया यहाँ पर। इसके अलावा देखिए क्या लिखा, biological activity, the functioning of earth atmosphere circulation, exogenic process including the action of water, ice and wind, यानी हवा का, पानी का, जो आप देखते हैं जैसे हिमालय हो गया ना, तो बर्फीला हो गया, आइस ले सकते, तो predominantly involve the Denudation that that is the removal of material and thus generally lead to reduction in elevation and relief. And expectation exception is the localized deposition of material to form sand dunes for instance which causes increases in relief. तो ये क्या बोल रहा है कि यहाँ पर जो एक्शन आपको देखने को मिलता है वाटर का, हवा का, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती है। तो कई बार ऐसा होता है, एलिवेशन की बात करते हैं तो एलिवेशन ऊंचाई है वो घट गया है ना, बर्फ है पिघल गया, ऐसा चीज़ें होती है, तो वहाँ पर हमें देखने को मिलता है। चलिए यहाँ आते हैं, कितने तरह के एक्सोजेनिक फोर्सेस लगते हैं, कितना पहले प्रोसेस की बात करते हैं। तो टाइप ऑफ एक्सोजेनिक प्रोसेस की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कि सबसे पहले जो यहाँ पर लिखा है द ग्रेडेशनल और प्लांटेशन वर्क, क्या लिखा है यहाँ पे, द ग्रेडेशन और plantation work of the earth surface irregularities is accomplished through, एक तो लिखा है डिग्रेडेशन, तो याद रखिएगा, और एक लिखा है एग्रेडेशन। ये दो टर्म याद रखना है। कितने, एक तो डिग्रेडेशन होता है, एक एग्रेडेशन होता है। अब अगर हम डिग्रेडेशन की बात करते हैं तो degradation the upstanding land mass is lower down by weathering, है ना, बोलते disintegration and decomposition and consequent down slope transfer of weathers of matter. यानी कि कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है हमें ये देखने को मिलता है डिग्रेडेशन का मतलब भूस्खलन इसी में आता है। भूस्खलन की स्थिति में क्या होता है, जो मिट्टी होती है पहाड़ों की, क्या होता है, खिसक के नीचे गिर जाता है वो। तो ये हमें समझना पड़ेगा, जो अप स्टैंडिंग लैंड मास है, ऊपर उठा हुआ अप स्टैंडिंग लैंड मास है, वो क्या हो जाता है, लोअर डाउन, नीचे की ओर गिर जाता है। यहाँ मास मूवमेंट होता है, यहाँ पर पूरा का पूरा मटेरियल नीचे आ जाता है। इरोजनल एक्टिविटी, वही स्खलन जिसको बोलते हैं, वहाँ कटाव हो गया। This mechanism of plantation is term as level down. Parallel to this aggradation की बात करते हैं तो aggradation is the deposition of the weathered and eroded material and this mechanism of plantation is called level up. तो यहाँ क्या हो रहा है कि डिग्रेडेशन आपको नीचे गिरा रहा है और जहीं गड्ढा उड्ढा है, मान के लिए गड्ढा वगैरह कुछ हो गया, कट गया, अब यहाँ पर क्या है, मटेरियल भरता जा रहा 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 है, ये क्या हो रहा है, ऊंचा होता जा रहा है। तो जब ये ऊपर की ओर कुछ भर भर के ऐसे जाएगा तो इसको एग्रेडेशन बोलेंगे। और जब मान के चलिए स्लोप था जी, है ना, यहाँ से कट कट के कट कट के कट कट के अब ये ऐसा बन गया, नीचे की ओर ऐसा बन गया, हाँ ऐसा इतना, लेकिन अब बन गया इतना, तो बोलेंगे डिग्रेडेशन। तो आई होप आपको ये ध्यान रहेगा ये टर्म कि डिग्रेडेशन और इसमें क्या फ़र्क होता है। चलिए आगे हम आपको बताते हैं यहाँ पे तरीके से इसमें आएंगे तो पूरा पिक्चर क्लियर हो जाएगा आपका। कहीं आपको।
चलिए थोड़ा बड़ा करके दिखाते हैं। देखिए ये लिखा है एक्सोजेनिक प्रोसेस। हमने पढ़ा एक्सोजेनिक प्रोसेस कितने तरह का, दो तरह का। एक हमने पढ़ा डिग्रेडेशन और दूसरा पढ़ा एग्रेडेशन। इसमें क्या होता है, तो इसमें क्या होता है, कटौती होती है, कटते जाता है। इसमें क्या होता है, डिपोजिशनल यानी जमा होते जाता है, ठीक है, डिपोजिट मतलब जमा करना। अच्छा आगे बात करते हैं। अब अगर हम आते हैं डिग्रेडेशन में, तो इसमें देखिए एक तो वेदरिंग हो गया, ठीक है ना, वेदरिंग मतलब कटाव हटना, एक तो मास मूवमेंट हो गया और दूसरा हो गया इरोजन एंड ट्रांसपोर्टेशन। तीनों में हम फर्क समझते हैं, तीनों का मतलब बताते हैं। वेदरिंग फिजिकल हो सकता है, केमिकल हो सकता है और बायोलॉजिकल हो सकता है। तीन तरह का वेदरिंग हो सकता है। वेदरिंग मतलब टूटना होता है, जैसे कोई पत्थर है ना, पत्थर चटक गया, टूट गया, उसको वेदरिंग कहते हैं। तो वेदरिंग या तो कोई खुद से तोड़ दे, फिजिकली तोड़ दे, या तो केमिकल तरीके से टूटे, या तो उसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें घटनाएँ घटी जो बायोलॉजिकल हो तो होगा, है ना। मास मूवमेंट की बात कर रहे हैं, जैसे कि वर्टिकल मूवमेंट ऐसा नीचे की ओर जाना, या फिर लेटरल ऐसा जाना, या फिर डायगोनल, डिपेंड करता है कि मास कैसे मूव कर रहा है। तीन तरह का मास मूव होता है। और जब हम इरोजन की बात करते हैं तो जैसे देखिए इरोजन इससे एक तो हो सकता है पानी आया जी, बाढ़ आया, वहाँ की मिट्टी लेकर चला गया, इरोजनल। ग्राउंड वाटर भी बोल दिया, रनिंग वाटर भी बोल दिया, या ग्लेशियर्स का भी होता है। ग्लेशियर्स में भी हम कहते हैं कि यहाँ इरोजन हो रहा है। ये तीन तरीके यहाँ पर है। इसके अलावा और भी इरोजन के पार्ट हैं, जैसे कि सी वेव्स एंड करेंट्स, यानी कि जो समुद्री धाराएं होती है और जो अंदर करंट चलता है वो भी मास मूवमेंट करता है, हवा जो होता है वो भी मास मूवमेंट करता है। और एक और लिखा है पेरी ग्लेशियल है, जो आगे हम देखेंगे, ये हमने देख लिया यहाँ पर। अच्छा, जब हम लोग एग्रीडेशन की बात करते हैं तो डिपोजिशन कैसे होगा, रनिंग वाटर आया कहीं से, वहाँ की मिट्टी लेके आया, यहाँ पर भर दिया, ठीक है। ग्राउंड वाटर का भी समझा दिया, ग्लेशियर का भी वही कहानी है, सी वेव्स का भी वही जाएगा, विंड्स, विंड्स का भी, हवाओं का वही जाएगा। ये पूरा का पूरा हिसाब किताब है जो मैंने यहाँ पर आपको क्लियर करके समझा दिया यहाँ। अब यहाँ पर जो लिखा है, यहाँ पर लिखा है कि क्या मैकेनिज्म है एक्सोजेनिक प्रोसेस का, क्या मैकेनिज्म जाता है, मतलब क्या कैसे तरीका होगा, कैसे हम लोग कंसिडर करेंगे या चीज़ें जाएंगी, ठीक है। समझिए इसको, थोड़ा बड़ा करने पे साफ साफ दिखता है। इसने क्या लिखा है, the mechanism of exogenic geomorphic. अब मैं याद रखिएगा, जियोमॉर्फिक मतलब भू आकृति में चेंज को जियो, भू आकृति परिवर्तन है। तो जब जियोमॉर्फिक प्रोसेस की बात करते हैं, control by a number of factors. कोई भी धरती पे सरफेस पे अचानक से आ, या एक फैक्टर की वजह से चेंजेस नहीं, बहुत सारे फैक्टर होते हैं। तो as there are different, हम बोलते हैं यहाँ पर physioclimatic regions owing to variations in thermal gradients created by, देखिए ऊंचाई की वजह से हो सकता है, लैटिट्यूड सीजनल हो सकता है वो, है ना, मौसमी, या फिर लैंड यूज कैसा है वो भी देखना होगा, किस तरह से फैला हुआ है धरती के ऊपर। और इसमें जो है एक्सोजेनिक जियोमॉर्फिक प्रोसेस की बात करते हैं तो ये वेरी करता है रीजन टू, कई कई जगह पे समतल ज़मीन है, जैसे कि आप बिहार आ जाइए, यूपी आ जाइए, आप मतलब नॉर्थ इंडिया, उत्तरी भारत, दिल्ली आ जाइए, इधर के इलाके पंजाब आ जाइए, सारे समतल में आता है, उत्तरी भारत जो है समतल में आता है। ऐसे करके आप थोड़ा सा अगर आप मूव करेंगे, मतलब जैसे जैसे नीचे की ओर मूव करेंगे तो कहीं कहीं आपको पहाड़ी भी देखने को मिलेगी। तो ऐसे करके ना हमारे रीजन टू रीजन यानी एक जगह से दूसरी जगह पर ये अलग-अलग कंडीशन, अलग-अलग चीज़ें देखने को मिलती हैं। हम कोई पक्का नहीं कह सकते हैं कि यहाँ पर ये चेंजेज हो रहे हैं तो वहाँ भी वो चेंजेज। जैसे कि आप नॉर्मल सोचिए, मैंने अभी देखिए एक जैकेट पहन रखा है ना ठंड से बचने के लिए। मे बी पॉसिबल है कि जो मेरा वीडियो देख रहे हैं यहाँ अगर दिल्ली में ठंड है तो आपके यहाँ ना ठंड हो, साउथ इंडिया में नहीं होता। तो हम एक चीज़ को पक्का नहीं कर सकते कि ये है हर जगह लागू होगा। तो द टाइप्स, टाइप देखते हैं, density and distribution of vegetation देखना होता है, वहाँ का पेड़ पौधा कैसा है, किस तरह का वहाँ मौसम है, कैसे मतलब चीज़ें होती है, वो सारी चीज़ें देखनी होती है। देखिए तो इसमें जो है अगर हम इन सारे पॉइंट को डील करें तो हमें एक चीज़ क्लियर होगा कि largely depend upon precipitation and temperature. Precipitation क्या होता है, दूसरा temperature also exert influence indirectly on exogenic geomorphic process. कैसे जी? प्रेसिपिटेशन का मतलब होता है ना कि जो सतह है, जो जगह की बात कर रहे हैं, वो समुद्र से कितनी, ये हमें समझना पड़ेगा। समुद्र से नज़दीक है वहाँ का थोड़ा क्लाइमेट अलग और उस हिसाब से टेम्परेचर भी थोड़ा वेरी करे, पहाड़ी इलाका है तो थोड़ा अलग हो जाए, ये हमें समझना होगा। प्रेसिपिटेशन एंड टेम्परेचर इन्फ्लुएंस करता है indirectly. Along with this there may be local variation, जैसे उस जगह की ऊंचाई, altitude, altitudinal difference, aspect variation, variation in amount of insolation received by northly and southerly facing slope, north की ओर कितना स्लोप है, है ना, साउथ की ओर कितना स्लोप है, उत्तरी और पूर्वी, या हम पूर्वी और पश्चिमी फेसिंग स्लोप की बात करते हैं। Due to different wind velocities, depend करता हो सकता है कि हवा इधर से आ रहा हो और ये ऊंचा है, है ना, स्लोप इसका ऐसे है, यहाँ से हवा आ रहा हो तो यहाँ से हवा आएगा तो ये हवा ऐसे निकल जाएगा, या इधर से हवा आएगा तो इसको रोक लेगा। तो ये भी हमें देखना पड़ेगा कि उसका स्लोप कैसा है, directions, amount and kind of precipitation, density, the relationship between precipitation and evaporation, वही जो बाष्पन होता है डेली रेंज में टेम्परेचर वेरी करता है, फ्रीजिंग वहाँ कैसा है मतलब ठंड का, thawing frequency, depth of frost penetration, the geomorphic process vary within any climatic region. तो क्लाइमेट बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जो मौसम होता है ये हमें बताता है एक्चुअली में वहाँ पे, क्योंकि इस बात को आपको समझना पड़ेगा।
कि क्लाइमेट बदलने की वजह से, है ना, मौसम बदलने की वजह से वहाँ जैसे ही आप जाते हैं पूरी की पूरी सिस्टम ही बदल जाता है। कहीं पर देखते हैं ठंड इलाके में से ऐसे करते हैं तो पूरा यहाँ पर आ जाता है ना, भाप आ जाता है ठंड का मौसम, और कहीं कहीं इतनी गर्मी होती है कि हाँ पूरा करते रहिए कुछ नहीं होगा, आपका मुंह सूख जाएगा। तो यही सारी चीज़ें होती है यहाँ पर। तो यहाँ depends upon the type and structure of rock, the term structure include the aspects to rocks, वहाँ का पत्थर कैसा है, है ना, फॉल्ट कैसा है, ओरिएंटेशन कैसा है, इंक्लिनेशन कैसा है ना, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हमें देखना पड़ता है। वही सारी चीज़ें यहाँ पर दिया है, पूरा सिस्टम में ही दिया है यहाँ पे। तो लास्ट में दिया होगा यहाँ पे एक लाइन लास्ट में दिया होगा, some of the exogenic geomorphic process have been dealt with इस डिटेल here. तब क्या क्या है देखिए, टाइप एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले पढ़ना है weathering and mass, mass wasting. कैसे जो है वेदरिंग होता है, चट्टान टूट गया या कुछ ऐसा हो गया और मास वेस्ट हो गया, बर्बाद हो गया, कैसे होगा देखिए। इसमें हम अगर आएंगे, इसमें क्या लिखा है, तो इसने लिखा है जी देखिए, weathering is the action of elements of weather and climate. पता है कुछ पत्थर कैसे टूटेगा, देखिए जैसे मान के चलिए रात का टेम्परेचर गिर गया है ना, टेम्परेचर डाउन हो गया रात, भैया टेम्परेचर रात में डाउन हो गया है, दिन में धूप सिकुड़ेगा, फैलेगा, सिकुड़ेगा, फैलेगा, चटक जाएगा, मतलब हम अपनी देसी भाषा में बोलते हैं चटक जाएगा। चटक मतलब आपस में क्या होगा, ओवर ब्रेक कर जाएगा, ओवर कम हो जाएगा, टूटेगा। जब टूटेगा तो क्या होगा, वो ऐसे भुरभुरा भुरभुरा करके पार्टिकल चलना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर वेदरिंग कई तरीके का होता है, हो सकता है नदी का पानी के साथ जा रहा हो, बड़ा चट्टान टूटते टूटते छोटा हो गया, पॉसिबल है। तो over earth materials there are several processes within weathering which act either individually together affect the earth and material in order to reduce them of uh, fragmental state. तो लिखा है it is an in situ और on site process, ठीक है, as very little और no motion of material takes place weathering. अब बहुत स्लो स्लो ये होता है, कोई भी पत्थर टूटना होगा या कुछ चेंज होगा अचानक से नहीं टूट जाएगा, उसको टाइम लगेगा। The process of weathering is conditions by many complex geological, topographic देखना पड़ेगा कौन से एरिया में पड़ता है वो, climatic, vegetative factors. Climate played the most vital role, जो वहाँ का टेम्परेचर है, मौसम है, वो सबसे बड़ा रोल प्ले करेगा। There are three major groups of weathering process. देखिए एक तो आपका होता है फिजिकल, हाँ, फिजिकल हो गया जो किसी ने तोड़ दिया या कुछ ऐसा। दूसरा होता है केमिकल तरीके से होना, कुछ ऐसी केमिकल चीज़ें रिएक्शन वगैरह हुआ हो गया। तीसरा होता है बायोलॉजिकल, बहुत पुराना हो गया है या अब उसका लाइफ खत्म होने वाला है। तो इस तरह से तीन यहाँ से ब्रेक करता है नहीं टूटने की कंडीशन, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखिए ये वेदरिंग का डिटेल दिया है, देखिए ये वेदरिंग है और इसमें तो क्या कर देते हैं।
ये वेदरिंग है प्रोसेस। देखिए एक तो फिजिकल हो गया या मैकेनिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल, है ना। तो जैसे कि हम बात करेंगे एजेंट कौन सा है, तो अगर फिजिकल होगा तो उसमें पानी हो सकता है, मॉइस्चर हो सकता है, या फिर आइसोलेशन हवा हो सकता है। अगर हम वही केमिकल बात करेंगे तो ऑक्सीजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, हाइड्रोजन हो गया, केमिकल तरीके से हो गया। बायोलॉजिकल में वेजिटेशन, एनिमल्स, माइक्रो ऑर्गेनिज्म कुछ हो गए वो हो सकते हैं। इसके अलावा जो है टाइप्स कितने तरह का हो गया, देखिए इसमें कई तरह का टाइप होता है फिजिकल में भी। कितना टाइप है, देखिए लिखा है ना, block disintegration, granular disintegration, exfoliation, shattering, spalling, flaking, sitting, ये सारी चीज़ें। यहाँ पर देखिए ऑक्सीडेशन, कार्बोनेशन, सॉल्यूशन, हाइड्रेशन, है ना, ये सारी चीज़ें, हाइड्रोलिसिस। यहाँ पर देखिए plant weathering, animal weathering, biochemical weathering, anthropogenic weathering, तो इस तरह से कभी जंतुओं से होता है, कभी खुद से होता है, तो ये सारे टाइप हो गए यहाँ पर। इसके अलावा इसके रिजल्ट कैसा बनता है, इन सब का रिजल्ट, सब का रिजल्ट बनता है। देखिए एक्सफोलिनेशन डोम्स, इस तरह से डोम बन जाता है, ऐसे करके तो बनता है, इसको डोम कहते हैं। Block fields, fluid rill, rinnels, gutter, rock basins, ठीक है, रॉक बेसिन्स बनेगा तो इस तरीके से बनेगा यहाँ पे, तफूनी, एल्वियोली, इस तरह के सिस्टम बनता है। स्ट्रक्चर हम देख लेंगे जो भी रहेगा यहाँ पे। इन चैप्टर आपको समझते चलना है कि क्या क्या चैप्टर है, क्योंकि पूरा Syllabus इन्हीं में बदल दिया, पहले का कुछ और Syllabus था, मैं इसी हिसाब से पढ़ना पड़ रहा है यहाँ। तो generally the process of weathering is the complex result of all the phenomenal. जो वेदरिंग आप पढ़ रहे हैं वही मैंने आपको यहाँ जो समझाया वही सारी चीज़ें इसमें लिखा होगा, आप एक बार पढ़ लीजिएगा क्या क्या कैसे है। जैसे इस पिक्चर को देखिए, वेदरिंग प्रोडक्ट्स लैंडफॉर्म। कई बार क्या होता है, देखिए यहाँ पर लिखा है कि वेदरिंग का एक प्रोडक्ट है कि लैंड फॉर्म्स बन जाता है। देखिए बड़ा सा चट्टान है, है ना, अभी बड़ा सा चट्टान है, अभी जब टूटेगा तब समझिए यहाँ का जो हिस्सा दिख रहा है आपको, ये हिस्सा क्या हो जाएगा, भर जाएगा, तो लैंडफॉर्म बना देगा। कुछ इस तरह से अपना जाता है वेदरिंग का। मास मूवमेंट का आपको बताते हैं। देखिए मास मूवमेंट का सीधा आपको यहाँ लेके आते हैं। मास मूवमेंट एक तो आपका वर्टिकल फॉल हो गया, टाइप्स ऑफ मूवमेंट में फॉल या सब्सिडेंस, वर्टिकल जो नीचे की ओर जाएगा। प्रेजेंस ऑफ ट्रांसपोर्टिंग एजेंट, इसमें कोई ट्रांसपोर्टिंग एजेंट नहीं है, सीधा डाउन हो जाता है। टाइप्स ऑफ मास देखिए, या तो पत्थर गिरेगा या तो अर्थ फॉल, है ना, अर्थ फॉल जो भी चीज़ें रहेगी, या तो टोपल। और अगर इसी बात करते हैं सब्सिडेंस में नो कोलैप्स कर जाएगा सेटलमेंट। लेटरल में बात करेंगे तो देखिए स्लाइड करेगा, रीड करेगा, minor in base layer, moderate in base layer. अब देखिए minor in base basal layer, basal base नहीं बेसल लेयर, या मॉडरेट, या तो कम देखने को मिलेगा ढलान पे, लेटरल पे, या तो कई बार थोड़ा उससे ज़्यादा देखने को मिलता है। ब्लॉक स्लाइड करेगा, यहाँ पर क्या होगा, स्प्रेड होगा, तो हम बोलते हैं कैम्बरिंग होगा। यहाँ पे डायगोनल में आएंगे, यहाँ पर क्रीप, स्लाइड, फ्लो। क्रीप मतलब रेंगना होता है, स्लाइड मतलब फ्लो मतलब तेज़ी से निकलना होता है। क्रीप में रहेगा तो यहाँ पर आपको माइनर देखने को मिलेगा टाइप्स में। स्लाइड को हम लोग माइनर मॉडरेट और फ्लो को हम लोग तेज़ी से बोलते हैं भैया ये जो है बहुत बड़े लेवल पे फ्लो में बहुत तेज़ी से लेकर निकलता है। देखिए यहाँ पर एजेंट की बात करते हैं, सॉइल हो गया, क्रीप, रॉक क्रीप, ये सारी चीज़ें हो गई, रॉक स्लाइड, ये सारी चीज़ें क्या है इसका टाइप है, इसका टाइप है, उसका भी इस तरह से टाइप दे रखा है यहाँ पर ग्लेशियर वगैरह का। भाई ये सारी चीज़ें हैं जो इनके दे रखा है। देखिए इसको हम समझाते हैं यहाँ पर इस पिक्चर से। पिक्चर को देखिए, पिक्चर में दिख रहा है यहाँ पर देखिए लिखा सॉलिफ्लुक्शन दिखा है, यहाँ अर्थ फ्लो है, यहाँ मड का फ्लो है। ये सारी चीज़ें हम आपको एक एक समझाते हैं। देखिए इस पिक्चर में देखेंगे तो अब इसमें क्या दिख रहा है आपको, ये देखिए पूरा का पूरा सरफेस है और इस तरीके से ऐसे प्लेन है यहाँ पर इस तरीके के। लेकिन इसमें देखेंगे अर्थ फ्लो में देखेंगे तो यहाँ से आया और यहाँ ऊंचा है, फिर नीचे से नीचा होगा, फिर ऐसे हो गया। जबकि मड फ्लो में देखेंगे यहाँ पर मिट्टी बीच बीच में जमा हो गई है और ये बिल्कुल स्लोप है, फिर जाके इस तरीके से है। देखिए स्लम्प इनका नाम है, इसे स्ट्रक्चर होता है। देखिए इसमें देखेंगे ऊंचा है, फिर थोड़ा सा नीचे आएंगे इस तरह से। देखिए ये, ये जनरली ये वाला जो है पहाड़ी इलाकों में देखने को मिलता है, जिसको हम ऐसा कहते हैं ना कि चाय की खेती अच्छी होती है यहाँ। ये सॉइल क्रीप बोलते हैं इसको। अगर सॉइल क्रीप बनेगा तो ऐसा स्ट्रक्चर बनेगा इस तरीके से, बिल्कुल जाएगा, ऐसे जाएगा और फिर यहाँ से उठ जाएगा। अगर रॉक फॉल होगा यहाँ पर तो देखिए यहाँ से पत्थर टूटना शुरू हो गया, जैसे पत्थर टूटना शुरू होगा ब्रेक कर करके यहाँ जमा होता चला जाएगा, इसको रॉक फॉल कहते हैं। इसके अलावा यहाँ देखिए यहाँ पर लिखा है डेब्रिस स्लाइड लिखा है। डेब्रिस स्लाइड में क्या होता है इसको समझिए थोड़ा सा। जैसे कि डेब्रिस स्लाइड में क्या, देखिए यहाँ पर ये पहाड़ी इलाका है, अब पहाड़ी इलाका के नीचे स्लोप में यहाँ तो देखने को मिल रहा है, लेकिन हमें एक चीज़ और देखने को मिल रही है कि जो साइड साइड वाला इलाका है ना, इस साइड साइड वाला इलाके में भी माउंटेन देखने को इस तरीके से मिल रहा है, जो कि स्लोप में हमें दिखाई दे रहा है। अगर आप डेब्रिस फ्लो में आएंगे तो डेब्रिस फ्लो कैसा होता है, ये पूरा मटेरियल देखिए नीचे की ओर आ रहा है यहाँ पर, तो डेब्रिस फ्लो कहते हैं इस तरह, ठीक है। ये different types of mass movement था, हर जगह से मास मूव करेगा, मास मूव कर रहा है यहाँ पे। इरोजन, ट्रांसपोर्टेशन एंड डिपोजिशन की बात करते हैं। इरोजन का मतलब मैंने बताया था स्खलन होता है, ट्रांसपोर्ट मतलब एक जगह दूसरी जगह, डिपोजिशन मतलब जमा होता है यहाँ पे। यहाँ लिखा है कि the erosional work by different process is perform through the mechanism. एक तो हो गया कोरोजन, या जिसको हम एब्रेशन बोलते हैं, कोरोजन और सॉल्यूशन हो गया, एक्शन हो गया, हाइड्रोलिक एक्शन हो गया, डिफ्लेशन हो गया, और इसको पेरीग्लेशियर इरोजनल प्रोसेस जिसको निवेशन या फिर हम कॉन्गे कॉन्गली फ्रैक्शन भी कहते हैं यहाँ, ठीक है। तो इसका हम पिक्चर आपको हम समझा देंगे यहाँ पर जो भी इसमें जाएगा। कोरोजन एक्चुअली क्या है, देखिए इस पिक्चर को समझ, इसका नाम देखिए पिक्चर से ज़्यादा समझ में आएगा, ऐसा नहीं समझ में आएगा।
मैंने कहा ना ये ना साइंस से कम नहीं है ज्योग्राफी। जैसे यहाँ पर देखिए आपको देखने को मिलेगा कि पूरा स्ट्रक्चर देखिए, इसमें क्या है देखिए यहाँ से दरार आया, देखिए यहाँ से, तो हाइड्रोलिक एक्शन कहते हैं। यहाँ से आया, देख रहे हैं यहाँ, यहाँ से भी है, ये भी है इस तरह, यहाँ भी करेक्ट, हाँ तो अपना अब क्या होगा देखिए ये जो छोटे छोटे पार्टिकल अगर निकलेगा ऐसे ऐसे, तो इसको सॉल्यूशन बोलेंगे, ठीक है। अगर बहुत बड़ा बड़ा निकलेगा तो एब्रेशन बोलेंगे, बड़ा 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 इस तरह से निकले। और अगर यहीं से आपका इस, इन दोनों के बीच का मतलब ना बहुत बड़ा ना छोटा, एट्रिशन बोलते हैं, यहीं से टूट के निकलना, टूट के निकलना या आप जो भी जैसे चीज़ आएगी वही सारी चीज़ लिखा है। The mechanism of corrosion involves dissolution of the soluble material through the process of disintegration, decomposition, carbonate rocks which is effectively corroded by running water. Simple सी बात है, रनिंग वाटर बहता हुआ पानी ही तो उसको ले जाएगा या समुद्र का पानी उसको ले जाएगा। ये सारी चीज़ें पॉइंट यहाँ पर लिखा है, ब्रेक डाउन होगा, हवा के जरिए जाएगा, बाकी चीज़ जाएगा, इसको हम समझते हैं यहाँ पे, ठीक है। जो क्रीपिंग, सैल्टेशन और सस्पेंशन का पढ़ रहे तो उसको समझते हैं, यहाँ ऐसे दिया है, इसको समझ। देखिए यहाँ पर क्या है कि ये विंड का डायरेक्शन है, हवा जा रहा है इधर की ओर, हवा जब इधर की ओर जा रहा है तो हम तीन चीज़ पढ़े थे ना अभी, एक बहुत छोटा था है ना, एक एट्रिशन पढ़े थे जो बीच बीच का होता है थोड़ा सा। तो अब देखिए बहुत छोटा अगर होगा तो वो हवा में उड़ के निकल जाएगा, बहुत छोटा छोटा होगा तो एयरबोर्न पार्टिकल हवा के साथ उड़ के चला गया यहाँ। अब हम उसकी बात करते हैं जो एट्रिशन है। एट्रिशन का मतलब देखिए यहाँ पर जो आपको दिख रहा है ये बड़ा बड़ा दिख रहा है यहाँ पर, अब ये क्या है, क्रीपिंग हो रहा है। क्रीपिंग मतलब अभी बड़ा बड़ा, देखिए इसका साइज देख रहे हैं कैसा है, साइज देख रहे हैं, ये क्रीप कर रेंगते हुए अभी जा रहा है, इस पे क्रीपिंग कहते हैं, मतलब लार्ज पार्टिकल क्रीप कर रहा है लैंड सरफेस पे, ये लैंड सरफेस है। उसके बाद क्या होगा, ये उससे छोटा हो जाएगा, तो जैसे ही इससे छोटा होगा, मतलब इससे साइज छोटा हो गया, अब इसको बोलेंगे हम लोग सेल्टेशन बोलेंगे, इसको सेल्टेशन पार्टिकल बोलेंगे इसको, सेल्टेशन पार्टिकल होगा, सेल्टेशन पार्टिकल जाएगा यहाँ पे, और उसके बाद फिर यहाँ जाके सस्पेंशन में आता है। तो सस्पेंशन वाला तो खैर यहाँ पर है नहीं, यही दो में काम हो जाता है अपना, हाँ यही है, क्रिप कर रहा है, क्रिप करके छोटा हुआ, कुछ जो छोटा बहुत ज़्यादा हो गया उड़ के बाहर निकल, बाकी जो बच गया इस तरीके से यहाँ पर जाता है। यहाँ पर देखिए आगे का देखिए तरीके का, ये सस्पेंशन हो गया, ये आपका ट्रिक्शन हो गया, ये सॉल्यूशन हो गया, ये सल्टेशन हो गया। अभी आपने क्या देखा था कि सस्पेंशन आगे वाला पार्ट था, यहाँ देखिए सस्पेंशन आगे वाला पार्ट था, तो फिर उसके बाद छोटा छोटा हो गया, है ना। ये देखिए इस तरीके से कई बार पत्थर जो होता है खुद ही ऐसे मूव करके चल रहा होता है, ऐसे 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 चल रहा होता है, ठीक है। ऐसे करके चलेगा तो इसके कुछ कुछ पार्टिकल निकलेगा, तो इसका बहुत छोटा छोटा पार्टिकल अगर निकला तो अगर पानी है नदी में है भाई नदी ही बहा कर उसको ले जाएगी, लेकिन अगर बहुत छोटा निकलेगा तो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन मतलब मिक्स हो जाएगा पानी में, बहुत छोटा निकलेगा तो जैसे आप बोलते हैं ना कीचड़ वाला पानी वगैरह बोलते हैं। और अगर इस ऐसा है कि अगर इसका पार्टिकल थोड़ा इस तरह शेप का है वो क्या होगा, सेल्टेशन होगा, बैठ जाएगा नीचे पर बैठ जाता है। ये कुछ चीज़ें हैं यहाँ पे जो चार तरीके दिया है ट्रांसपोर्टेशन का, ट्रांसपोर्ट करने का। तो बहुत सारी चीज़ें ग्लेशियर का दिया है, ग्लेशियर का ड्रिफ्ट करता है, पिघलता है, ये सारी चीज़ें आती है। ग्राउंड वाटर का भी दिया है, सी वेव्स वगैरह दिया है यहाँ पे, तो पढ़िएगा पूरा। इसके अलावा आपका ये इंटेक्स जो क्वेश्चन 3.1 कंप्लीट हो गया, जिसमें सवाल लिखा name the two major sources of energy, power the various process, classify the degradation and degradation exogenic process, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिया है, ठीक है। और यहाँ से फिर आपका स्टार्ट होगा क्या रिजल्टेंट मेजर लैंड फॉर्म देखने को मिलता है, तो कैसे कैसे शेप हमें देखने को मिलता है, हम ये सब पढ़े। ये पहाड़ बनता है तो पहाड़ कैसा बनेगा, टेक्टोनिक बनेगा या प्री कैम्ब्रियन बनेगा या लो माउंटेन बनेगा, कितनी हाइट का बनेगा, किस हिस्से में कहाँ पर कौन से चीज़ें हमें पाई जाएगी, कहाँ रॉकी माउंटेन है, कहाँ पर क्या माउंटेन है, कहाँ हिमालय है, पूरे वर्ल्ड मैप में हम यहाँ देखेंगे, है ना। ऐसा करके बहुत सारी चीज़ें, ब्लॉक माउंटेन कैसा होता है, सारे पहाड़ के बारे में पढ़ना है यहाँ पर पूरा, यहाँ पर कैसा कैसा है। फिर समुद्र के बारे में पढ़ेंगे, फिर हम पढ़ेंगे पहाड़ कई बार जो होता है ज्वालामुखी फटता है और वो फट के जब बाहर निकलता है वो मटेरियल गिरता है, उससे भी बन जाता है वोल्केनिक। हम पढ़ाएंगे अगले पार्ट में आप तरीके से आपको देखने, पूरा पहाड़ी इलाका देख रहे हैं यहाँ पर, तरह से इरोजनल से भी क्या होता है, कई बार गिरते गिरते इरोजन से भी पहाड़ का डेवलपमेंट या चीज़ें जाती है। और मुझे ऐसा लगता है तरीके से अलग अलग लेवल होता है। अगला पार्ट बहुत ईजी रहने वाला है, जाएगा समुद्र प्लेन के बारे में, कितने तरह का प्लेन होता है वो भी पढ़ेंगे यहाँ पे, ठीक है। फिर ये 3.2 खत्म होगा, बस यही है। एक पार्ट और आपका लेंगे, कितना बढ़िया सा नोट्स इसने बना रखा है। एक पार्ट और हम आपका लेंगे और अगले पार्ट में जो है इसको हम ओवर कर देंगे, ठीक है। अभी जितना आपने समझा है वो एक इंट्रोडक्शन टाइप का था, डेफिनेशन था, नॉर्मल था। तो जैसे ऐसा है ना कि आपको इसका नोट्स बना, तो आप एक को बुक से बना सकते हैं इसका।
या फिर आपको इसको नोट्स बनाना है, है कि नोट्स हम प्रोवाइड कर देंगे ऐप में, थोड़ा सा हमें टाइम लगेगा और प्रोवाइड कर देंगे। या आप चाहते हैं कि हिंदी में चाहिए तो आप पहले इन हिंदी वाले शब्द, इंग्लिश वाले शब्दों को कलेक्ट कीजिए, गूगल पे सर्च करके लिखिए नोट्स इन हिंदी। ये नहीं कह रहे कि एग्जैक्ट यही मिलेगा, बट इससे मिलता जुलता बहुत सारे आपको नोट्स मिल जाएंगे जिसके हेल्प से आप रेडी कर सकते हैं। बट मैं तो ये सजेस्ट करूँगा नोट्स के बजाय अगर आप इनके पिक्चर्स पे ध्यान देंगे और थोड़ा सा एक शॉर्ट में चीज़ों को लेकर आएंगे अपने हिसाब से, बहुत डिटेल नहीं, और इनके क्वेश्चन आंसर याद करेंगे, that will good for you. कि मेन क्वेश्चन आंसर ही होता है जिसको याद करना होता है, कम बहुत ज़्यादा इसमें नहीं करना। कुछ चैप्टर ऐसे हैं, बाकी सारे आसान आसान है, लेकिन हाँ ज्योग्राफी में थोड़ा सा सरदर्दी वाली चीज़ें मिलेगी, ऐसी ऐसी चीज़ें मिलेगी आपको जिसको आपका दिमाग घूम जाएगा। तो आज तो मैं एक तरह से शॉर्टकट में ही निकाला है मैंने, लेकिन अगले क्लास में मैं डिटेल में बताने वाला हूँ, डिटेल में चीज़ों को हैंडल करूँ, सारी चीज़ें डिटेल में बताऊँगा, कैसे जाएगा, क्या जाएगा, नहीं जाएगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम जानेंगे। तो ये सीक्वेंस जारी रहेगा, सीक्वेंस को फॉलो करते रहिए और रेगुलरिटी में मेहनत करते रहिए। ये मिलते हैं अगले पार्ट में, तक उम्मीद करेंगे कि आप इस पार्ट में थोड़ा काम करेंगे और काम करके इस पार्ट को कंप्लीट।